दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम पांच मिनट में घर बैठे-बैठे अपने ICICI bank की आई मोबाइल को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी अपनी ICICI bank की आई मोबाइल को एक्टिवेट करना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर आई मोबाइल लिखकर एंटर करना होगा। आई मोबाइल लिखने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब सबसे पहले आपको ICICI bank की i mobile pay app को इंस्टॉल करना होगा। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब यहां पर सबसे पहले ये कुछ परमिशंस आपसे मांग रहा है, तो यहां पर आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर कुछ लोडिंग टाइम ICICI bank की i mobile pay app द्वारा लिया जाएगा, तो आपको यहां पर थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब यहां पर अगर अभी तक आपका सेविंग अकाउंट ICICI bank में नहीं खुला है तो नीचे आप ओपन न्यू सेविंग अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर ऑलरेडी आपका सेविंग अकाउंट ICICI bank में खुला हुआ है तो टॉप पर लेट्स गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। लेट्स गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर हमारे सामने दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। अब क्योंकि हमारा सेविंग्स अकाउंट इंडिया में ओपन हुआ है तो पहले वाले ऑप्शन को हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद हमें नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज पर यह बोल रहा है कि i mobile app इंस्टॉल करने के लिए आपका मोबाइल नंबर यहां पर बैंक के द्वारा वेरीफाई किया जाएगा, तो नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि जो भी मोबाइल नंबर आपका ICICI bank के साथ रजिस्टर्ड है वही सिम आपके मोबाइल फोन के अंदर रहनी चाहिए। ये अपने आप ऑटोमेटिकली आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद नेक्स्ट पेज पर यह पूछ रहा है कि क्या आपको सिक्योरिटी पिन सेट करना है, तो हम पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, फोर डिजिट पिन के ऑप्शन को। उसके बाद हम नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर यह बोल रहा है कि आप अपना चार अंकों का पिन सेट कर लीजिए, ताकि जब भी आप आई मोबाइल ऐप को ओपन करेंगे तो आप इसी पिन की मदद से अपनी आई मोबाइल ऐप में लॉगिन कर सकते हैं। पहले आपको अपना चार अंकों का पिन एंटर करना है, उसके बाद दोबारा वही पिन नीचे री एंटर करना है। पिन सेट होने के बाद नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, यानी यही चार अंकों का पिन आपका एक पासवर्ड की तरह ही काम करेगा। नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर यह आपसे कुछ आपकी बेसिक डिटेल मांग रहा है, यानी आपको यहां पर अपनी ऑथेंटिकेशन करनी होगी। तो इसके लिए भी आपके पास दो ऑप्शंस हैं। हम पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, यानी डेबिट कार्ड के ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको अपना फिजिकल डेबिट कार्ड उठाना है। आपके डेबिट कार्ड के पीछे की साइड एक ग्रिड बनी होगी। ग्रिड के अंदर जो भी ये अल्फाबेट्स पूछ रहा है उस अल्फाबेट्स के नीचे कौन से नंबर्स लिखे गए हैं आपके फिजिकल डेबिट कार्ड में, वो नंबर्स आपको एज इट इज इस अल्फाबेट्स के नीचे एंटर करने हैं। अल्फाबेट्स के नीचे नंबर एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पर यह आपसे परमिशन मांग रहा है कि क्या आप अपने फिंगरप्रिंट को एज अ पासवर्ड यूज करना चाहते हैं। तो अगर आप अपनी फिंगरप्रिंट से अपनी आई मोबाइल में लॉगिन करना चाहते हैं तो नीचे आपको अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी आई मोबाइल ऐप एक्टिवेट हो जाएगी और ये ऑटोमेटिकली एक बार आपको लॉग आउट कर देगा। तो यहां पर सिंपली आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां पर दोबारा ये आपसे पूछ रहा है कि आप अगर लॉगिन करना चाहते हैं तो वही अपना चार अंकों का पिन एंटर कर दीजिए। जो आपने चार अंकों का पिन पीछे सेट किया था तो वही हमें अपना चार अंकों का पासवर्ड यहां पर एंटर करना है आई मोबाइल ऐप के अंदर लॉगिन करने के लिए। चार अंकों का पिन डालने के बाद हम यहां पर आई मोबाइल के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। कुछ ऐसा इंटरफेस हमें दिखाई देगा। टॉप पर हमें अपना सेविंग्स अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा है। अगर मैं व्यू बैलेंस के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो मुझे अपना अवेलेबल बैलेंस दिखाई देगा, यानी यहां पर और भी ढेरों ऑप्शंस मैं ICICI bank के यूज कर सकता हूं। उम्मीद करता हूं आई मोबाइल कैसे एक्टिवेट करनी है ये आपको समझ आ गया है। इसके बाद अलग से एक वीडियो हमने बनाई हुई है ICICI bank की इंटरनेट बैंकिंग को कैसे एक्टिवेट करते हैं, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.